बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam-o-Alaikum, मैं हूं नजमा यूनस। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ dahi bade घर पर तैयार करने की रेसिपी शेयर करूंगी। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी।
तो चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ।
Dahi bade तैयार करने के लिए हम अपनी फैमिली के हिसाब से बड़े लेंगे, इनको पानी में भिगो देंगे। रूम टेम्परेचर पर पानी है जिसमें हमने इनको भिगोना है और एक बर्तन में हम पानी लेंगे, उसमें हम पकौड़ियों को भिगो देंगे। एक प्याली मैंने पकौड़ियाँ ली हैं। भल्ले और पकौड़ियाँ घर पर तैयार करने की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। उबले हुए चने एक प्याली मैंने लिए हैं, इनको हम एक बोल में डालते जाएंगे। और उबले हुए आलू एक प्याली मैंने लिए हैं,
इनको भी छोटे पीसेस में काट कर बोल में डाल देंगे।
भल्ले पानी में नरम हो चुके हैं। अब हम इनको निचोड़ कर दोनों हाथों की मदद से हल्का सा दबाएंगे और पानी को निचोड़ कर बोल में रखते जाएंगे जिसमें हमने चने और आलू ऐड किए हैं। अगर टाइम कम हो और आप इनको जल्दी बनाना चाहें तो आप इनको नीम गर्म पानी में भी भिगो सकते हैं। मैंने छः अदद बड़े लिए हैं, आप अपनी फैमिली के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पकौड़ियों को भी हम दोनों हाथों की मदद से अच्छी तरह से निचोड़ कर डाल देंगे। बहुत जल्दी ये भीग जाती हैं और पानी में भिगोने का एक फ़ायदा ये भी होता है कि इसमें से ऑयल भी निकल जाता है। अब अच्छी तरह से फेंटा हुआ दही हम इसमें शामिल करेंगे। इसको मैंने ब्लेंडर जग में एक मिनट के लिए ब्लेंड किया है अच्छी तरह से। बारीक कटे हुए टमाटर दो अदद मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। टमाटर थोड़े सख्त होने चाहिए, ज़्यादा नरम नहीं होने चाहिए। बारीक कटे हुए प्याज जिनको हमने कटर की मदद से बारीक काटा है और फिर नमक लगाकर अच्छी तरह से धोया है, वो मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। ये इसमें बहुत ही मज़े के लगते हैं। बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्च, बारीक कटा हुआ पुदीना और थोड़ी सी बारीक कटी हुई बंद गोभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आप बड़े और पकौड़ियाँ तैयार करके पहले से रख लेते हैं
तो dahi bhallay तैयार करने में
बिल्कुल थोड़ा टाइम लगता है। आप झटपट इनको तैयार कर सकते हैं और इफ्तारी के लिए पेश कर सकते हैं। अब इसमें नमक वन टीस्पून शामिल कर देंगे, आप हस्बे ज़ायका डाल सकते हैं। लाल मिर्च वन फोर टीस्पून डाल रही हूँ और chaat मसाला वन टीस्पून डाल रही हूँ। इमली की चटनी और खुबानी की चटनी के साथ हम इनको सर्व करेंगे। इमली की चटनी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, खुबानी की चटनी की रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप चेक कर सकते हैं। या फिर आप Najma Younus Kitchen लिखें, सर्च का बटन दबाएं तो भी आपको ये तमाम रेसिपीज़ मिल जाएंगी। अब एक तरफ से मिक्स करते जाएंगे और सर्विंग प्लेट में डालते जाएंगे। खुबानी की चटनी और इमली की बहुत ही ज़बरदस्त और मज़े की चटनियाँ ये बनती हैं। आप एक बार बनाएं और पूरा महीना इनको इस्तेमाल करें। बहुत ही आसानी हो जाती है क्योंकि ये समोसे, पकोड़े और रोल वगैरह के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
बहुत ही मज़े के ज़बरदस्त dahi bade आप घर पर आराम से तैयार करें। Dahi bade की ये रेसिपी इंशाल्लाह अफ्तारी में सबको बहुत ही पसंद आएगी। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, इसको ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं एक बहुत ही अच्छी सी मज़े की रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।